दोस्तों, न्यूरो में वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटी है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, तो वहां के कुछ स्टूडेंट ने अपने रिसर्च में कुछ ऐसी टेक्निक इन्वेंट करी जिससे हम और आप अपने डे टू डे लाइफ में बिजी शेड्यूल से अपने हेल्थ exercise तो करते ही हैं या फिर नहीं करते, लेकिन साथ में brain की जो exercise है वह कितनी इम्पॉर्टेंट है उस चीज़ों के बारे में रिसर्च किया। अब वह टेन पॉइंट्स उन्होंने बताएं किस तरीके हम अपने brain को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें हमारे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, नंबर वन पे है नॉन डोमिनेट हैंड मीन जो आपके डे टू डे लाइफ के वर्क होते हैं, जैसे कि बालों में कंघी करना, ब्रश करना की ये सारी चीजें अगर आप उल्टे हाथों से करेंगे तो उसका दिमाग में बहुत सीधा असर जाएगा। और नेक्स्ट है मच मोर रीडिंग, जितना आप पढ़ेंगे बढ़ते चले जाएं, स्टोरी बुक हो, न्यूज़पेपर हो, डे टू लाइफ में लाइफ में जितनी ज्यादा आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे उतना ज्यादा आपका माइंड वर्किंग रहेगा। और दोस्तों, थर्ड नंबर पर है कि do some work close your eyes, means के दिन के कुछ ऐसे काम जो अब अपनी आंख बंद कर कर सकते हैं वह जरूर करिए, इससे आपके brain पर सीधा असर पड़ता है। और दोस्तों, जो फोर्थ है वह बहुत ज्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें उन्होंने बताया है कि आप अपने फोरहेड के पास अपने इंडेक्स फिंगर ले जाकर 60 सेकंड तक रखेंगे और उस टाइम वहां पर आप कॉन्सेंट्रेट करने की कोशिश करेंगे। इससे सबसे ज्यादा आपके माइंड पर असर पड़ता है। और अगर आप इंडिया में हैं तो जब आप अपने फॉरहेड के पास इंडेक्स फिंगर रखेंगे तो उस टाइम ओम का उच्चारण कर सकते हैं। यह एक ऐसा वर्ड है जो नासा ने प्रूव किया है, जो सन पे सुनने को मिले हैं। तो यह exercise आपके brain को बहुत ज्यादा इम्प्रूव करेंगे। ऐसा वर्ड है जिसे स्पिरिचुअल की नज़रों से देखा जाता है। और मैं आपको बता दूं कि ओम मेडिटेशन योगा इन सब में बहुत ज्यादा उपयोगी। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको पब्लिक स्पीकर बनना है तो ये आपके लिए मूल मंत्र है जो कभी भी आप खाली रहे उसको हमेशा पाँच मिनट दस मिनट तक ओम वर्ड का उच्चारण करे, जिससे आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन आएगा और आपकी जो बोलने की शक्ति होती है वह ज़्यादा अच्छी होती है, पर आपकी आवाज़ में भारीपन आता है। और दोस्तों, नेक्स्ट है जो बहुत सिंपल है और हम सभी जानते हैं कि पजल सॉल्व करना, जैसे क्रॉसवर्ड हो गया, गेम हो गया, नेम स्टेट के नेम जानने के लिए या फिर एक्टर्स के नेम, नए सॉन्ग के नेम, स्माइली इमोजी, ऐसे कैरेक्टर्स को बार बार आइडेंटिफाई करना, ऐसे पजल खेलना आपके माइंड के exercise के लिए बहुत ज्यादा इम्पॉर्टेंट है। और दोस्तों, नेक्स्ट है कि अगर आप अपने।
बिजी शेड्यूल से पूरे दिन में एक दो घंटा एक्स्ट्रा निकाल पाते हैं तो पहली बात तो यह बहुत अच्छी बात है और दूसरी चीज की इसे अपने माइंड की exercise के लिए बहुत ज्यादा यूज कर सकते हैं। लाइक आप चेस खेल सकते हैं, चेस टाइम तो लेता है लेकिन ये माइंड की exercise में सबसे इम्पोर्टेंट चीज है। विश्वनाथा आनंद जिसे चेस का ग्रैंड मास्टर कहा जाता है, आप उन्हें देखकर इंस्पायर हो सकते हैं। दोस्तों आगे हैं meet new people every day, means की हर रोज नए नए लोगों से मिले, उनके विचार सुनिए, उन पर अमल कीजिए। क्योंकि जितना आप नए लोगों से मिलेंगे आपको नई नई चीजें सीखने को मिलेंगे, आपको लाइफ के नए एक्सपीरियंस देखने को मिलेंगे। और दोस्तों नेक्स्ट है कि एक अच्छी सी नींद लीजिए, उसमें एक अच्छा सा सपना देखिए और सपने को ज्यादा देर तक याद करने की कोशिश करें, क्योंकि एक रिसर्च के मुताबिक पैंसठ परसेंट लोग सुबह उठते वक्त के पंद्रह मिनट बाद सपने भूल जाते हैं और तीस परसेंट लोग एक घंटे के अंदर सारी चीजें भूल जाते हैं और पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जो उस सपने को सात घंटे तक याद रखते हैं। आप कोशिश करिए कि आप उन पाँच परसेंट लोगों में आए। और दोस्तों लास्ट टिप्स यह है कि सारी बातें हमेशा अपने माइंड में रखें कि मुझे अपने माइंड से रिलेटेड exercise करना है और मुझसे जुड़ने के लिए आप मेरे को भी फॉलो कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।